Hello everyone, welcome to Magnet Brains. जहाँ आपको 100% free of cost education provide की जाती है। मतलब यहाँ आपको एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद में किसी भी तरीके का कोई पेमेंट करने की नीड बिल्कुल नहीं होती है। सो, इसी अच्छी बात से स्टार्ट करते हैं आज की इस Video को। This is Barkha Gupta, your IP educator for class 11th। और class 11th IP का हम Chapter number 5 understanding data को कंटिन्यू कर रहे हैं, जिसका आज हम डिस्कस करने वाले हैं topic statistical techniques for data processing. Yes, statistical techniques को आज इस Video में हम डिस्कस करेंगे, किसके लिए? डेटा की प्रोसेसिंग के लिए। सो डेटा प्रोसेसिंग के लिए कौन से statistical techniques होती हैं, है ना, किस तरीके से इनका यूज किया जाता है, बेसिकली वो इस टॉपिक में हमें डिस्कस करना है। फाइन। सो आज के इस Video में हम सिर्फ statistical techniques के बारे में देखेंगे, पता करेंगे कि हाँ ये सारी टेक्निक्स होती हैं, लेकिन नेक्स्ट Video में हम उन टेक्निक्स के बारे में वन बाय वन डिटेल में डिस्कस करेंगे। फाइन। सो आज इस Video को हम जस्ट एक statistical techniques के ओवरव्यू के फॉर्म में डिस्कस करने वाले हैं। ओके, सो बेसिकली सबसे पहले तो ये जान लेते हैं स्टेटिस्टिक्स क्या होता क्या है, है ना, तब तो उसकी टेक्निक्स आपको समझ में आएगी। सो, अभी तक हमने लास्ट वीडियोस में डिस्कस कर लिया कि हमें डेटा कलेक्ट करना होता है, फिर उसके बाद में डेटा क्या होता है, स्टोर होता है, then data process होता है, ठीक है। सो, अब जब बात आती है large amount of numerical data की, किसकी? Large amount of numerical data की, तो जब लार्ज अमाउंट में बल्क में न्यूमेरिक डेटा होता है और उस न्यूमेरिक डेटा को आपको प्रोसेस करना होता है, तो उसके लिए हम यूज करते हैं स्टेटिस्टिक्स का। किसका यूज करते हैं? स्टेटिस्टिक्स का। सो, जैसे कि आपकी क्लास 10th में भी आपने स्टेटिस्टिक्स का एक चैप्टर पढ़ा होगा जिसमें आपने मीन मोड मीडियन देखा होगा। सिंपल उसी तरीके से class 11th में यदि आपका मैथ सब्जेक्ट होगा या मैथ सब्जेक्ट नहीं भी होगा तो आपको इतना तो पता होगा ना कि स्टेटिस्टिक्स मैथ्स होता है जिसमें लार्ज सेट ऑफ वैल्यूज होती हैं, न्यूमेरिक वैल्यूज होती हैं और उनके बिहाफ पे कुछ डिसीजन लिया जाता है, उनको सॉल्व किया जाता है टेक्निक्स का यूज करके और एक पर्टिकुलर, अ, रिजल्ट तक हम पहुंचते हैं। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल यदि हम बात करते हैं कि आपके एरिया में कितनी पॉपुलेशन है, जहां पे आप रहते हो वहां पे उस एरिया में उस सोसाइटी की क्या पॉपुलेशन है, तो यहाँ पर एक सर्वे कंडक्ट किया जाएगा, घर घर जाके ये पता किया जाएगा कि हर फैमिली में कितने मेंबर्स हैं। तो आपने क्या किया, एक न्यूमेरिकल डेटा को कलेक्ट किया। अब उस न्यूमेरिकल डेटा पर क्या किया जाएगा, एनालिसिस किया जाएगा, प्रोसेस किया जाएगा। ठीक है, तो ये जो कलेक्शन किया आपने डेटा का, है ना, अब उस पर जो आप प्रोसेसिंग कर रहे हो और उसमें आप फाइंड आउट कर रहे हो कि कितने मेल हैं, कितने फीमेल हैं, एवरेज क्या पॉपुलेशन हुई आपकी उस सोसाइटी की, जब आप ऐसी सारी चीजें कैलकुलेट कर रहे हो तो बस इसी को तो कहते हैं स्टेटिस्टिक्स। समझ में आया? सो स्टेटिस्टिक्स का मतलब क्या हुआ, जब लार्ज अमाउंट में न्यूमेरिकल वैल्यू होती है, लार्ज सेट ऑफ वैल्यूज आपके पास होती है, तो उस सेट ऑफ वैल्यूज को प्रोसेस करने के लिए जिन टेक्निक्स का हम यूज करते हैं बेसिकली वही statistical techniques कहलाती हैं। सो, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं अब लार्ज सेट ऑफ वैल्यूज की कि उन्हें कैसे प्रोसेस किया जाता है, उस डेटा को कैसे प्रोसेस किया जाता है। सो, उसके लिए statistical techniques कौन सी होती है, कैसे यूज की जाती है, वही आज की इस Video में हम डिटेल में समझने वाले हैं। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस Video को।
So given a set of data values, we need to process them to get information. जब आपके पास में सेट ऑफ वैल्यूज होती हैं तो उस सेट ऑफ वैल्यूज को क्या करने के लिए, प्रोसेस करने के बाद एक इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करने के लिए, है ना, हमें statistical techniques की जरूरत होती है। So there are various techniques. So इसके लिए बहुत सारी टेक्निक्स होती हैं which help us to have preliminary understanding about the data. So summarization methods are applied to tabular data for its easy comprehension. अब उस डेटा को जो आपने कलेक्ट किया, सपोज आपने अपनी सोसाइटी में जो आपका एनवायरनमेंट है जहां आप रहते हो, उस सोसाइटी की क्या पॉपुलेशन है, इसके लिए आपने एक सर्वे कंडक्ट किया और उस सर्वे से जो डेटा आया आपके पास में, जो आपने न्यूमेरिकल फॉर्मेट में वैल्यूज को एक्सेस किया, हर एक फैमिली में कितने कितने मेंबर्स हैं, तो अब उस डेटा को आप कैसे समराइज करोगे? उसको समराइज करने के लिए, बेटर वे में रिप्रेजेंट करने के लिए आप एक टेब्यूलर फॉर्मेट का यूज करोगे, ठीक है। टेब्यूलर फॉर्मेट का यूज करोगे। टेब्यूलर फॉर्मेट में आपने कुछ कॉलम्स बना लिए, कुछ रोज बना लिए, है ना, कि फैमिली नंबर वन इतने मेंबर्स है, इतने मेल है, इतने फीमेल है, ये वो सारी चीजें आपने मेंटेन करा। तो हमेशा इस statistical techniques को यूज करने के लिए डेटा कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, डेटा को समराइज करने के लिए आप किस फॉर्मेट में उसको रिप्रेजेंट करते हो, तो ये हमने देखा था। स्ट्रक्चर्ड डेटा को भी कैसे मैनेज किया जाता है, वहां भी हमने देखा था कि डेटा को टेब्यूलर फॉर्मेट में मैनेज किया जाता है। तो यहाँ पर स्टैटिस्टिक्स में भी जब large given set of data values होती है, उसको प्रोसेस करने के लिए, उसको समराइज करने के लिए हम टेब्यूलर फॉर्मेट का ही यूज करते हैं। ओके, सो यहाँ पे कुछ समराइजेशन मेथड्स होती हैं जो डेटा को टेबुलर फॉर्मेट में समराइज करती हैं। मैं क्या बोल रही हूँ, यहाँ पे कुछ समराइजेशन मेथड्स होती हैं statistical techniques में, समराइजेशन मेथड्स होती हैं जो डेटा आपने कलेक्ट किया है उसको टेबुलर फॉर्मेट में रिप्रेजेंट करती है, ताकि इजीली आपको उस डेटा के बारे में समझ में आ सके, आप फिर उसे इजीली एनालाइज कर सको। सो कॉमनली समराइजेशन मेथड जो होती है statistical techniques में डेटा को समराइज करने के लिए, वो क्या होती हैं? So commonly used statistical techniques for data summarization are this. Okay, so यहाँ पे statistical techniques जो है डेटा को समराइज कर रही है टेबुलर फॉर्मेट में, वो दो टाइप की होती हैं। पहला है मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी और दूसरा है मेजर्स ऑफ वेरिएबिलिटी। सो इस टॉपिक में, इस चैप्टर के इस टॉपिक में आपको दो statistical techniques के बारे में पढ़ना है। पहली है जो सेंट्रल टेंडेंसी को मेजर करती है और दूसरी जो statistical techniques है वो वेरिएबिलिटी को मेजर करती है। किसकी? डेटा की। कौन सा डेटा? जो हमने कलेक्ट किया, set of numerical values, set of data values. तो जब सेट ऑफ डेटा वैल्यूज की सेंट्रल टेंडेंसी को आपको मेजर करना है तो उसके लिए आप तीन टेक्निक्स का यूज करते हो। पहली है मीन, दूसरा है मीडियन और तीसरा है mode. So mean, mode, median से होप आप सभी अवेयर होंगे, टेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा मैथ्स में, फाइन, नहीं भी पढ़ा है तो आज हम यहाँ पे इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। फाइन। सो सेंट्रल टेंडेंसी को मेजर करने के लिए, अब सेंट्रल टेंडेंसी मतलब जो आपने डेटा बल्क में कलेक्ट किया है उस डेटा का एवरेज आपको कैलकुलेट करना है। आपको ये पता करना है कि उसकी मिड वैल्यू क्या है। सपोज आपने Ten to fifty fifty numbers collect किए, अब उन फिफ्टी नंबर्स का एवरेज निकालना है, ठीक है, उन फिफ्टी नंबर्स में से मिड वैल्यू निकालना है, उन फिफ्टी नंबर्स में से कौन सा नंबर है जिसकी फ्रिक्वेंसी बार बार रिपीट हो रही है, ठीक है, ऐसी कितनी फैमिलीज हैं जहाँ पे फोर फोर मेंबर्स ही रहते हैं, ठीक है। जब ऐसा कुछ आपको कैलकुलेट करना है, सेंट्रल टेंडेंसी उसी को कहते हैं, ठीक है। सो इसे मेजर करने के लिए हम मीन मॉड मीडियन का यूज करते हैं। अब मीन मतलब एवरेज, जो नॉर्मली एवरेज कैलकुलेट किया जाता है ना, उसको मीन कहते हैं, ठीक है। जैसे आपके फाइव सब्जेक्ट के मार्क्स है, तो आपने अपने फाइव सब्जेक्ट के मार्क्स का डेटा कलेक्ट किया जिसमें आपके पांच सब्जेक्ट के न्यूमेरिकल वैल्यूज आपके पास में है। अब उसका आपको एवरेज निकालना है, तो आप क्या करोगे, पांचों सब्जेक्ट के मार्क्स को प्लस करोगे, डिवाइड बाय फाइव कर दोगे, तो क्या कैलकुलेट किया आपने, average, that is mean calculate किया। आपके पास कुछ पांच न्यूमेरिकल वैल्यूज थी, उस वैल्यूज को आपने एनालाइज किया कि हाँ ये आपके मार्क्स है फाइव सब्जेक्ट के, फिर अब आपको उसको एवरेज निकालना है, तो आपने कौन सी सेंट्रल टेंडेंसी को मेजर कर रहे हो, आप मीन को मेजर करने वाले हो, मीन निकालने वाले हो, एवरेज निकालने वाले हो, राइट। उसके बाद आता है मीडियन। मीडियन मतलब बीच की वैल्यू निकालना, मिड वैल्यू निकालना। किसी भी एक सीरीज की, किसी भी एक न्यूमेरिकल डेटा की जो सेट ऑफ डेटा वैल्यूज है उसकी मिड वैल्यू यदि कैलकुलेट करना है तो मीडियन का यूज करते हैं। मॉड का मतलब होता है जब हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी आपको कैलकुलेट करना है। सपोज आपके पास पांच सब्जेक्ट के मार्क्स हैं आपके, अब उन पांच सब्जेक्ट में मार्क्स में आपको ये देखना है कि आपके जो मार्क्स है वो रिपीट कहाँ हो रहे हैं। हो सकता है हिंदी में और इंग्लिश में आपके मार्क्स नाइन्टी नाइन्टी आ गए, ओके, होप आई भी बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर करो आप सभी। तो हिंदी और इंग्लिश में आपको नाइन्टी नाइन्टी मार्क्स आ रहे हैं, बाकी सारे सब्जेक्ट में किसी में एटी है, किसी में सेवेंटी है, किसी में फिफ्टी फाइव है, राइट। तो अब जो सबसे ज्यादा बार रिपीट होता है नंबर वो कहलाता है मॉड, जिसकी फ्रिक्वेंसी सबसे ज्यादा बार होती है। तो नाइन्टी क्या हो गया, मॉड हो गया। आया समझ में? तो मीन मॉड मीडियन जो कि सेंट्रल टेंडेंसी को मेजर करते हैं लार्ज न्यूमेरिकल डेटा वैल्यूज के सेट में से, ओके, इतना क्लियर। नेक्स्ट होता है मेजर्स ऑफ वेरिएबिलिटी। अब वेरिएबिलिटी मतलब कि यहाँ पर डिस्पर्जन को मेजर करना, मतलब कि कोई वैल्यू है, सपोज एवरेज की हम बात करते हैं, तो एवरेज से सारी जो वैल्यूज है, सारे जो मार्क्स है वो कितना डिस्पर्स है, ठीक है। सपोज आपके मार्क्स का एवरेज निकला सेवेंटी नाइन परसेंट, ठीक है, तो सेवेंटी नाइन परसेंट से जो आपके मार्क्स है वो कितना स्प्रेड है, कितने डिस्टेंस पर है, कितना स्प्रेड वे में है। तो यही वेरिएबिलिटी होता है जहां हम कंपैरेटिव कंपैरिजन करते हैं एक्चुअली वैल्यूज का एवरेज के साथ, मीन के साथ, समझ में आया? तो ये दो पार्ट में डिवाइड है, रेंज एंड स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। सो वेरिएबिलिटी को मेजर करने के लिए, मतलब डेटा को कंपैरिजन करने के लिए, डेटा के बीच में कंपैरिजन करने के लिए हम दो statistical techniques का यूज करते हैं, जिसमें पहली है रेंज और दूसरी है स्टैंडर्ड डेविएशन। रेंज का मतलब क्या हुआ यहाँ पर? रेंज का मतलब होता है कि सपोज आपके जो पांच सब्जेक्ट के मार्क्स आए हैं उनमें सबसे ज्यादा मार्क्स सपोज इंग्लिश में आए और सबसे कम मार्क्स सपोज आपको अकाउंट्स में आए 55, तो 90 माइनस 55 जो आपने किया वो हो गया रेंज, कि lowest highest minus lowest, highest marks minus lowest marks. तो हमेशा मैक्सिमम में से जब मिनिमम को आप माइनस करते हो तो जो डिफरेंस निकलता है उसी को रेंज कहते हैं।
ओके, ऐसे स्टैंडर्ड डेविएशन होता है, तो स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब ये है कि मीन से जो एवरेज है उस मीन से एवरेज से बाकी जो सारे सब्जेक्ट के आपके मार्क्स है वो कितना डेविएट हो रहे हैं, कितना डिस्पर्स्ड है, उसी को स्टैंडर्ड डेविएशन कहा जाता है, है ना। अब ये कुछ मैथमेटिकल टर्म्स है जो स्टेटिस्टिकल मैथ्स में यूज की जाती हैं, बट बेसिक्स हैं, आपको आसानी से समझ में आएगी। हो सकता है कि आपको अभी मेरे बोलने से समझ नहीं भी आ रही हो, लेकिन जब हम इसको स्टडी करेंगे ना डिटेल में एग्जाम्पल के साथ, तब आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगी। सो, अभी फिलहाल तो ये चैप्टर हमारा थ्योरेटिकल चैप्टर है, इसको मैंने आपको रिलेट करके समझाने की कोशिश की है रियल लाइफ से कि किस तरीके से हम इन statistical techniques को यूज करने वाले हैं। सो होप आपको ये समझ में आया होगा। सो, इतने टाइप के statistical techniques को हमें पढ़ना है। अब जान लेते हैं मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी होता क्या है। A measure of central tendency is a single value that gives us same some idea about the data. एक सिंगल वैल्यू होती है जो होल डेटा का एक आइडिया आपको बताती है, है ना। जो होल डेटा आपने कलेक्ट किया है, सपोज आपने अपनी सोसाइटी की पॉपुलेशन का डेटा कलेक्ट किया, तो उसकी किसी सिंगल वैल्यू को यदि आपको एक्सेस करना है, किसी कॉमन आउटपुट तक पहुंचना है, तो हम सेंट्रल टेंडेंसी को मेजर करते हैं, ठीक है। जैसे कि सपोज आपके फाइव सब्जेक्ट के मार्क्स है, तो मार्क्स का आपने एवरेज कैलकुलेट किया, तो आपने क्या किया, पांच अलग अलग नंबर से एक पर्टिकुलर सिंगल वैल्यू को एक्सेस किया, that is average, that is mean. Okay, so three most common measures of central tendency are, central tendency को मेजर करने के लिए तीन मोस्ट कॉमन टेक्निक्स होती हैं, that is mean, median and mode, जो अभी हमने डायग्रामेटिकली व्यू में भी देखा। ओके, अब मेजर्स ऑफ सेंट्रल वेरिएबिलिटी, अगर इसकी डेफिनेशन आ जाती है तो इसके बारे में क्या लिखोगे? So the measures of variability refers to the spread of variation of the values around the mean. देखो जो मीन वैल्यू निकली है सेंट्रल टेंडेंसी से, जो मीन निकला है, जो एवरेज निकला है, सो एवरेज से हर एक न्यूमेरिकल वैल्यू, सपोज आपकी जो परसेंटेज निकले हैं एक्चुअली वो 79% निकले, तो आपके जो पांचों सब्जेक्ट के मार्क्स हैं, सपोज आपके एक सब्जेक्ट के मार्क्स 90 है, किसी सब्जेक्ट के मार्क्स 80 है, किसी के 50 है, किसी के 60 है, तो ये जो मीन है ना, ये जो मीन निकला है इससे कितना डिस्पर्स है, कितना आ, हम बोल सकते हैं वेरिएबल वेरिएशन में है, कितना वेरिएशन है हर एक से, इसी को कहते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन और इसी को कहते हैं वेरिएबिलिटी। समझ में आया? वेरिएशन चेक करना है actually. So the measures of variability refer to the spread of variation of the values around the mean. Mean के आसपास क्या वेरिएशन है बाकी सारे न्यूमेरिकल डेटा वैल्यूज का, वही वेरिएशन को मेजर करते हैं हम इस पर्टिकुलर टेक्निक्स में। So they are also called measures of dispersion, इसीलिए इसको हम और किस नाम से जानते हैं, मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन के नाम से जानते हैं। That indicate the degree of diversity in a database, data set, कि जो डेटा सेट है, जो डेटा वैल्यूज आपने कलेक्ट की है उसमें किसकी डिग्री को बताता है, डाइवर्सिटी, क्योंकि कितनी वैल्यूज डिफर कर रही हैं। ओके, ये चीज समझ में आया।
Now common measures of dispersion are vari और variability are range and standard deviation. जो कॉमन है वो क्या होती है? रेंज एंड स्टैंडर्ड डेविएशन। इसके अलावा भी बहुत सारी मेथड्स इसमें होती है, मीन डेविएशन होता है, क्वांटाइल डेविएशन होता है, बहुत सारे डेविएशंस होते हैं। ओके, बट हमें सिर्फ इस चैप्टर में आपको बेसिक्स दिया हुआ है, that is range and standard deviation, तो वही हम डिस्कस करेंगे। ओके, सो आज की इस वीडियो में क्या देखा हमने? आज की इस वीडियो में हमने देखा कि डेटा की प्रोसेसिंग के लिए जब आप लार्ज बल्क में डेटा कलेक्ट कर लेते हो, numerical data, large set of values आपके पास में होती है, तो उसको मेजर करने के लिए हमने दो तरीके देखे, सेंट्रल टेंडेंसी और वेरिएबिलिटी, जो कि किसके अंदर आते हैं, जिसमें आपको कुछ स्टेटिस्टिकल टेक्निक्स को डिस्कस करना है, जैसे mean, mode, median, range and standard deviation को। सो होप आपको आज का वीडियो समझ में आया, जिसमें मैंने कुछ थ्योरेटिकल पार्ट आपको समझाया कि स्टेटिस्टिकल टेक्निक्स होती क्या है और कौन-कौन सी होती है। अब आने वाली वीडियोस में हम measure of central tendency and measure of variability, जिसमें mean, mode, median, range, standard deviation है, उस पर एक एक डेडिकेटेड वीडियो को डिस्कस करने वाले हैं, देखने वाले हैं, ताकि आपको एक एक चीजें अच्छे से समझ में आ सके। ओके, सो यदि वीडियो अच्छी लगी है तो इसे आप यूट्यूब के साथ साथ एक्सेस कर सकते हो magnet brains dot com website से भी। इस तरीके का होम पेज शो होगा, या सिलेक्ट कर लेना class 11th। जैसे class 11 सेलेक्ट करोगे तो आ जाओगे अपने सब्जेक्ट की लिस्ट पर, मतलब यहाँ पे आपको class 11th के सारे सब्जेक्ट शो हो जाने, जिसमें आपको अपना subject class 11th IP select कर लेना है। जैसे ही आईपी सेलेक्ट करोगे तो आ जाओगे सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट पर, मतलब जहां आपको सारे चैप्टर्स शो हो जाने वाले हैं। अब class 11th के हम सारे चैप्टर्स कंप्लीट कर चुके हैं, computer system, brief overview of Python, working list, dictionaries, emerging trends, databases, NumPy library वगैरह सारे सारे चैप्टर्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं। सो सभी के वीडियो लेक्चर्स प्रैक्टिकल के साथ यहाँ अवेलेबल है, कहीं किसी प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं है। जिस भी किसी वीडियो में डाउट है, वॉच now पे क्लिक करना, इस तरीके से वीडियो प्ले होगा और आपका डाउट सॉल्व हो जाएगा। सो Magnet Brains आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक free of cost education provide कर रहा है, ताकि आप अपनी एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स को स्कोर कर सकते हो, साथ ही साथ अपनी लाइफ में कुछ बहुत अच्छा अचीव कर सकते हो। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then stay here, stay happy, thank you so much.